गोड मॉर्णिंग औल इंडिया रेडियो और आज सवा के अनलेसिस में आप सबों का स्वागत है अगर औल इंडिया रेडियो के अंदर न्यूज की बात करें तो वही सारी बाते की गई है कुछ खास इंपोटेंट नहीं निकलता है देज देशांतर के अंदर बात करें तो युके का, युके का constitutional crisis के बारे में डिस्कस करेंगा नेक्स जो बात की गई है वो इंडियेफ्ट के अंदर बात की गई है इंडियेफ्ट के अंदर हमारे PM को बहुत सारे आवार्ड मिले हैं उसे के बारे में एक दू चलs जितनी भी अवाड मिले है एक जगे अकठा करके डिसकस करेंगे, विशेज के अंदर जो बात की गई है, वो बात की गई है, हमारे अमिताब बच्चन को दादा साब फाल के अवार्ड मिला है, तो ये तो इंपोर्टेंट नहीं होता है, आप जानते हो, तो चलिए डिसकसन स्टार्ट करते हैं, पहली न्यूज जो है हमारे प लोग याद आए, तो ये order of jayad, order of jayad, order of jayad, u a e ने दिया था, next बात करें, तो दूसरा जो है, so यहाँ पर award दिया गया था, रसिया के द्वारा, रसिया के द्वारा, एंड्री, the apostle, order of the, नहीं, ये नहीं, order, order of st, एंड्री, एंड्री, the apostoli, तो राजपटा नाम है, इस रखा हो, तो आपको रसिया ध्यान रखना है, highest comfort award है, next बात करें, तो flip kotler award, flip kotler award, ये आपको याद होगा, ये दिया गया था, अब फिलिपीन्स के द्वारा, इसमें कोई नया चीज नहीं है, next बात करें, तो एक और award है, जो global economics के लिए, siol peace prize, siol peace prize दिया गया था, आपको याद होगा तो, एक ये रसिया वाला हो गया, एक UAE वाला हो गया, तीसरा flip हो गया, पहला हो गया, दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया, ये siol award, अब देखो, चौथा award है, अर्थ सेवार, चेंबियन्स आप दा अर्थ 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 अर्थ, ये दिया गया, United Nation के द्वारा और ये चौथा award, पांचवा award जो है, ये क्यों दिया गया था, ये चेंबियन्स आप दा अर्थ अर्थ अर्थ, ये आपको याद हो, तो International Solar Alliance जो 2015 में बनाया गया था, ये जो हमारा पुरा अर्थ है, ये equator और Tropic of Capricorn Cancer के बीच में, जो भी country है, ये International Solar Alliance को आगे लेकर के आए इसके लिए, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पांच हो गया, अब पांचवा के बाद, छटा, caller of the estate Palestine, caller of the estate Palestine, जायर सी बात है, पांचवा एबाद, अब छटा अब जो है, अफगानिस्तान में दिया गया था, अमीर अब्दुल्ला खान, अमीर होता है, और एक साओदी अरभिया ने भी एक दिया था, अब्दुल्ला खास, अब्दुल्ला खास, यह सात्वा हो गया, और निक्स जो अभी जो एक और है, वो 19 में दिया गया, रूल आफ इसको मिटा दू जना, बहुत जदे हो गया है, फिर वताता हूँ, यहां पर रू रूल आफ निशान इजाउद्दीन, रूल आफ निशान इजाउद्दीन, यह भी दिया गया था, आपको याद हो तो, नेक्स बात करें, तो और कुछ भी नहीं है, मतलब अभी आपको पता ही है, सारा कंटेक्स पता ही है, हमारे परधान मंत्री जी कहां गया हुए है, क्य भारत कैमपेन के लिए इनको दिया गया है, अब को यह सारी बाते धियान में रखनी है, बहुत इंपोटेंट होता है, चलते हैं, नेक्स्ट आर्टकिल के, नेक्स्ट आर्टकिल की बात करें, तो देजदे सांतर के अंदर बात की गई है, एक नागरिक, एक पैचा, मतलब क पहने का है, कि पासपोर्ट हो, उसको एक में ही सिमट जाए, चाहे ड्राविंग लैसेंस हो, चाहे जो भी चीज हमारे पास होता है, सारा कुछ एक ही में हो जाए, यह पॉसिबल तो नहीं लगता है, लेकिन गौश्ट ने कहा है, तो हो भी सकता है, क्योंकि अगर ड्रावि के भी passport है तो citizenship की जहुरत होती है तो सब के अलग अलग तरह चीजें होती है हाला कि government ने बाट कहीं है तो हो सकता है implement भी हो data security का issue हो जाएगा process क्या होगा इसका किस तरह से वह valid होगा क्या होगा नहीं होगा यह सब आप challenges में और next fundamental right का कहीं violation तो नहीं हो रहा यहां पर data ecosystem कहीं government खुद का तो तयार करने के इस नहीं कर रहा IT को empower करना होगा तब जा करके इस तरह के चीजें हो सकती है आप positive negative donor use कर सकते हो इसके अंदर positive यह होगा कि documents रखने के बज़ा है एक document रखो कानी खत्म साला काम हो गया हमारा चलते हैं next article पर next article जो हमारा है एक second इसके अंदर और भी दो चार बाते हैं दो चार बाते हैं social media पर लगाम यह जो social media पर लगाम का एक डेसे सांदर क्या आया हुआ हुआ है वह हमारा कल का article था इसके अंदर social media पर किस्तरा से देखो पहला और तो पर attack किया जाता है महिनाओं पर कोई regulation नहीं है दूसरा political party जो है अलग तरह से आती है और अलग तरह से agenda फैलाता है लोगों को manipulate करता है क्या social media की जिम्मेदारी है यह की नहीं सवाल तो यह उठता है तो चाहिछी बात है अ इसका भी इसवा आता है fundamental जो हमारा speech है जो हमारा बोलने का अधिकार है उसका भी इसवा आता है अगर कोई कहे कि मेरे पास AK-47 है AK-47 राइवल है I want to sell it time time मैं इसको बेचना चाहता हूं तो क्या इसको government regulate नहीं करेगी यह company का जिम्मेदारी नहीं बनता है कि आप ऐसे information को government को सुचित करें या police को सुचित करें और ऐसे लोगों को पकरा जाए इस तरह के examples को आप यूज कर सकते हो जिम्मेदारी तो company की बनती है हाला कि जिम्मेदारी की बात करें तो रस्या में और लीविया में company जिम्मेदारी लेती है और उनका जैसे कि data हमारे यहां का data का server जो है USA में है तो USA हमारे यहां भी तो server बना सकता है हमारे यहां भी तो सारी कर सकता है असल में डिक्कत यह है टेक्ट्रोजी और law के बीच gap बहुत बड़ा है तेक्नलोजी और law के बीच gap बहुत ब़़ए है हाले कि हमारे पास IT Act 2008 है लेकिन यह उस तरह से इफेक्टिव नहीं है 69 जो है असल हमें यह न्यूज इसलिए आया है कि सुप्रीम कोड ने कहा है अपने गॉर्मेंट से कि भाया गाइड लाइड दो कुछ तो करो इसके उपर रोल्स तो कुछ तो बनाओ यह सोचना होगा कभी-कभी सोचल मीडिया का रोल पहले यहां पर आ जाता है आप पॉजिटिव पॉइंट्स को भी इंग्णोर नहीं कर सकते हो आई-टी एक्ट को मद्य नजर रखते हुए लॉव तो बनाया जा सकता है जब कुछ नहीं है लॉव नहीं बनाया जा सकता है रूल्स रेगुलिशन्स सब कुछ को ध्यान में रखते हुए राइट टू प्राइवेसी साड़ा कुछ को फ्रीडम और स्पेस सब को ध्यान मे नहीं है ये बात आपको मालुम है तो यहाँ पर रिटे कॉंस्टिशुशन क्राइटी मतलब रॉल एडिट्व पार्लियमेंट जो है मतलब क्या यूज करें किस तरह से नहीं करें हमारे यहां तो पार्लियमेंट डिजॉल्व हो जाता है लेकिन वहां नहीं होता है कुछ इंपर्टेंट नहीं होगा मतलब आइडिस बैक स्टॉप या फिर इमेगरेंट इसू जो भरता जा रहा है प्लेबैक डिल कॉछ डिल होता है शुट भी कुछ डिल होता है मतलब फावं से अर्टारीस वोडिंग इन फेवर लिविंग एक्चुली यह वहां की डेमोक किस तरह से लोहों का सब नेताओं का सपोर्ट करती है फिर दुद पावर्स लाओ इस देर क्लियर डेमोक्रेशन मतलब कहने का मतलब यह है कि पावर कहा है क्लियर है किया डेमोक्रेशी जुज्मेंट इस बेसे फैक्ट एक्ट सुस्पेंस अं आटसाइड प्रोडिंग प्र पर्लेमेंट इस प्रेंडम वाज इमोशन मतलब इमोशन की कहानी हो जाती है what should be the way forward क्या होगा take it back to the people conservative Boris Johnson's no deal exists next labor will try to for deal then take back to the people and support them liberal democratics होना चाहिए revoke referendum to all together होना चाहिए Brexit has actually brought on the increasing need to have written constitution Brexit ने एक ऐसा खाखा त्यार किया है कि इसको जो है written constitution की ज़ुरत ही कहा जा सकता है अब कुल मिला करके UK का constitutional इसी है विस हुए crisis है हाला कि मेंस के अंदर इस तरह के question बनते है कि discuss about discuss about क्या बोलता है constitutional crisis तो आपको इनको नजर रखना है तो आज के news में इतना ही था thank you thank you